जैसा कि पिछली कड़ी में हमने रॉबर्ट के केस का ज़िक्र किया कि किस तरह से रॉबर्ट की मम्मी जी द्वारा उसके ऊपर भावनात्मक अत्याचार किया जाता था बचपन से ही, और वो क्यों किया जाता था। दो आत्माओं ने जो आज माँ और बेटे के रोल में हैं, उन्होंने क्यों इस तरह की परिस्थितियों का चयन अपने लिए किया जिसमें एक छोटा बच्चा बहुत ज़्यादा भावनात्मक पीड़ा अपनी माता के द्वारा ही झेल रहा है। इसमें हमने जाना कि पूर्व जन्म में रॉबर्ट की मम्मी जी का रोल प्ले करने वाली आत्मा रॉबर्ट की बेटे के रूप में थी और रॉबर्ट एक महिला के रूप में था। पूरा केस मैंने पिछली कड़ी में डिटेल में एक्सप्लेन किया है, जिसका लिंक नीचे दिया गया है। अब इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए कि जैसा कि हमने देखा कि दो आत्माओं के बीच में, यानी रॉबर्ट और रॉबर्ट की मम्मी जी, इन दोनों के बीच में क्या डील हुई कि रॉबर्ट की मम्मी जी एक अब्यूजिव मदर के रूप में होंगी और रॉबर्ट के ऊपर भावनात्मक एक तरह से टॉर्चर जैसा होगा। तो अब एक लौकिक दृष्टि से देखिए, भौतिक दृष्टि से ये बिल्कुल ही अनफेयर स्थिति नज़र आती है। एक बच्चे के रूप में अगर इतनी जागरूक, इतनी विकसित आत्मा नहीं होता ना रॉबर्ट, तो वो ऐसा चयन अपने लिए नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि अगर आत्मा निचले स्तर की है या अविकसित है तो वो क्या सोचेगी इस स्थिति में? वो अपने माता-पिता पर ही ब्लेम लगाएगी, उन्हें कसूरवार ठहराएगी और कुछ परिस्थितियों में ऐसा हो सकता है कि बजाय वो इस चीज़ से कुछ पॉजिटिव सीखने के, अपनी अंतरात्मा की तरफ मुड़ने के, जैसे कि रॉबर्ट ने किया, वो अपनी अंतरात्मा की तरफ मुड़े और आज वो कितने बड़े साइकोलॉजिस्ट हैं, पास्ट लाइफ थेरेपिस्ट हैं, उन्होंने कितने लोगों के जीवनों में सुकून और खुशी पैदा की है। तो वो ये नहीं कर पाते। फिर परिस्थितियाँ बिल्कुल ही दूसरा मोड़ ले सकती थीं। ये भी हो सकता था कि रॉबर्ट अपने माता-पिता के ऊपर जब बड़ा होने के बाद उनके पास पावर आती तो अत्याचार करने लगते या मिसबिहेव करने लगते या घर से भाग जाते या एक जिद्दी झगड़ालू बिगड़ैल बच्चे के रूप में परिवर्तित हो जाते, कुछ भी हो सकता था। लेकिन यहाँ पर जो रॉबर्ट की आत्मा है वो बहुत विकसित स्तर की है। तो कुल मिला के इन दो आत्माओं के बीच में सोल वर्ल्ड, धरती पर जन्म लेने से पहले ये प्लान निर्धारित किया गया। अब देखिए, जब आप ये देखते हैं धरती पर जन्म लेने से पहले प्लान निर्धारित किया गया, तो यानी कि जब उनकी मम्मी जी ने बर्थ लिया होगा ना, तब ये प्लान निर्धारित हुआ होगा। या कई बार जो हमारे प्लान हैं, हम जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि रात को हम अपनी डेस्टिनी को रीसेट करते हैं, तो इसी तरीके से एक केस में मैंने पहले भी डिटेल में बताया था जिसमें किस तरीके से एक बच्चे की मृत्यु होने वाली थी, मतलब वह आखिरी साँसें उसकी हो सकती थी। तो दोबारा से एक बार सोल वर्ल्ड में आत्माओं की मीटिंग होती है जो उसके करीबी है, माँ बाप, भाई बहन, जिनका मुख्य रोल है उसकी लाइफ में, और किस तरीके से ये डेस्टिनी रीसेट होती है। वो क्यों हुआ था उस केस में? वो उस केस में इसलिए हुआ था क्योंकि उस बच्चे के जीवन में अचानक से अंधापन आ गया था जो उसकी डेस्टिनी का हिस्सा नहीं था, लेकिन यहाँ रॉबर्ट की डेस्टिनी का ये हिस्सा है।
अब रॉबर्ट एक बात बहुत महत्वपूर्ण है, इस इस लाइन पर ध्यान दीजिएगा, काफ़ी कुछ स्पष्ट होगा कि अगर उनका पूर्व जन्म का बेटा जो आज की बर्थ में उनकी मम्मी जी है, एक अब्यूजिव मदर के रूप में है, वो ना होता, यानी एक पावरफुल पोजीशन में ना होता, तो वास्तव में उसे सही चुनाव करने का अपना गुस्सा व्यक्त करना है या नहीं करना है, इसका मौका ही नहीं मिलता। क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि जब आप पावरलेस स्टेट में होते हैं, आपके पास पावर ही नहीं होती, तो आपके पास चुनाव का मौका नहीं होता। आपको चुप करके वो चीज़ लेनी होती है जो आपके जीवन में आ रही है। जैसे कि कोई लोअर क्लास का व्यक्ति है, अनपढ़ है, गरीब है, कोई पावरफुल व्यक्ति के पास वो नौकरी करता है, वो अगर उसे कुछ अपशब्द भी कह रहा है तो वो मजबूर है सुनने के लिए, उसके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है। दूसरा, अगर उसने कुछ किया तो शायद उसे नौकरी से निकाल दिया जाएगा। तो यहाँ पर वो उसके पास ऑप्शन नहीं है, लेकिन इस स्थिति में, जिस स्थिति में उनकी मम्मी जी हैं, उनके पास जब उनका बेटा है जिस पर वो अपना गुस्सा भी निकाल रही हैं, उसे इमोशनली दर्द दे रही हैं, उस समय उनका जो जागरूक मन है, उनका जो लॉजिकल माइंड है, उनकी जो एक प्योर उनका जो सोल का हिस्सा है, वो उन्हें सचेत करेगा कि ये गलत है, क्योंकि उनके पास अवसर हैं, अवसर हैं अपनी गलती को ना करने के। वो चुनाव करने की क्षमता रखती हैं, इस पोजीशन में है, पावरफुल पोजीशन में है, माँ के रोल में है। अब यही तो मुख्य बात है, व्यक्ति ने सीखा कब? व्यक्ति ने सीखा ही तब जब वो पावरफुल पोजीशन में है, सब कुछ करने की क्षमता रखता है, फिर भी वो बेहतर करता है। सीखा तो उसने तभी ना, अगर वो पावरलेस सिचुएशन में है, वो कोई भी डिसीजन लेने की क्षमता नहीं रखता है, तो फिर वो उसने उसको सीखने, वो क्या सीखेगा? उसके पास तो चुनाव करने की क्षमता ही नहीं है ना। भूखे को क्या, भूखे को रोटी मिली है, उसके लिए ऑप्शन ही नहीं है कि नहीं मुझे तो पेस्ट्री खानी थी। जिसके पास पेस्ट्री और रोटी दोनों पड़े हैं, उसे डिसीजन लेना है कि मुझे क्या खाना है। और एक और चीज़ जो बहुत महत्वपूर्ण है वो ये कि रॉबर्ट के बहुत सारे पिछले जन्म ऐसे रहे थे जब उन्होंने खुद के अंतरात्मा से वो नहीं जुड़े थे, खुद से उन्होंने प्यार करना नहीं सीखा था। और हम जो आत्माएँ होती हैं वो अक्सर विपरीत के माध्यम से सीखती हैं, यानी कि लाइफ में सब कुछ स्मूथ चलता रहे, अच्छा चलता रहे, तो सीखने का मौका नहीं मिलता, आप सही तरीके, सही मायने में वो चीज़ नहीं सीख सकते। लेकिन जब विपरीत परिस्थिति आती है तब आप सीखते हैं। ये इंसानी फितरत है, जब उसके पास कुछ होता है तो उसके लिए उसकी वैल्यू मिट्टी बराबर होती है, और जब वो चीज़ खो जाती है तब समझ में आता है वो तो हीरा था।
ये बात आप अपने जीवन में हर चीज़ पर लागू करके देखिए, हर चीज़ पे। उन चीज़ों पर जो आपके पास नहीं थी आपको मिल गई, आज आप उनके लिए क्या सोचते हैं, और उन चीज़ों पर जो आपके पास थी आज वो खो गई, आप उनके बारे में क्या सोचते हैं। आप देखेंगे कि जब तक वो थी या अब जब वो आ गई हैं तो उनकी वैल्यू नहीं है, और जब तक वो नहीं थी या अब जब वो लाइफ से चली गई हैं तो वो एक करोड़ की हो गई हैं, वो अनमूल्य हो गई हैं। इस चीज़ का मतलब क्या है? इस चीज़ का मतलब है कि हम लोगों का, मनुष्यों का ये कुछ स्वभाव है या, या कुछ कह लीजिए आत्मा का स्वभाव है कि जो अधिकतर आत्माएँ हैं इस धरती पर वो विपरीत के माध्यम से सीखती हैं। अब हम मान लेते हैं कि उस उनकी मम्मी जी ने क्रोध ना किया होता, पहले तो वो एक जो गुस्सा नफ़रत भर के लाई थी वो तो क्रोध के रूप में निकलना ही था, लेकिन मान लेते हैं कि वो अपने बच्चे के प्रति ऐसी अब्यूजिव ना होती तो वो कभी भी ये चीज़ नहीं सीख पाती, क्योंकि उनके दिल ने उनको कहीं आ, कहीं उनको उनको सचेत किया होगा, कहीं उनको झकझोरा होगा, कहीं कुछ आवाज़ आई होगी किसी कोने से, बच्चे के साथ अब्यूज़ करने के बाद दिल में कुछ उठा होगा कि ये मैंने क्या गलत किया है। कुछ वक्त गुजरने के साथ रियलाइज़ हुआ होगा, या खुद जब वो ऐसी परिस्थितियों में पड़ी होंगी तब उन्हें रियलाइज़ हुआ कि उन्होंने बच्चे के साथ क्या किया है। लेकिन ये सब होने के लिए खुद पहले उन्होंने किया है तब उन्हें रियलाइज़ हुआ। अब वो किसी ऐसी परिस्थिति में पड़ती ही ना जहाँ उन्हें अब्यूज़ किया जा रहा है, या उन्होंने अपने बच्चे के साथ अब्यूज़ ना किया होता, तो वो इस चीज़ को कभी इतनी डीपली समझ ही नहीं पाती। अब थोड़ा सा इस केस पर ध्यान दीजिए, आप ये पाएंगे कि ऐसा थोड़े था कि एक माँ अपने बच्चे से प्यार नहीं कर रही है, रॉबर्ट की मम्मी दिल तहे दिल से अपने बच्चे से प्यार नहीं करती है। आप अपने आप को देखिए कितनी बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा या आपने अपने बच्चों के साथ ऐसा किया होगा कि आपने उन्हें डांटा होगा, फटकारा होगा, छोटी सी बात के लिए उनके साथ मिसबिहेव किया होगा और उसके बाद कहा होगा अरे बेटा हम तुमसे प्यार करते हैं ना, इसलिए तो हम ऐसा करते हैं। ये गलती अक्सर हमारे माँ बाप ने हमारे साथ किया है और हम भी अपने बच्चों के साथ करते हैं। और क्यों करते हैं? क्योंकि वो जो दबी घुटी कहीं की कोई गुस्सा है, कोई नफ़रत है, या तो कहीं और का है या पिछले जन्मों से रिलेटेड है, उसी आत्मा के लिए है, वो बाहर निकलना होता है। क्योंकि वो है तो सही ना, वो अंदर तो है, वो तो ख़त्म नहीं हुआ है, वो अपनी जगह पे मौजूद है ना। तो उसको पहले वो बाहर निकलेगा, फिर आपको रियलाइज़ होगा कि आपने गलत किया है, फिर वो ख़त्म होगा। क्योंकि शराबी ने शराब छोड़ दी, इसकी पहचान तो तभी होगी जब बोतल शराबी के सामने रखी होगी, उसके चार दोस्त बैठ के पी रहे होंगे और तब वो बोलेगा नहीं मैंने नहीं पीना। पहचान तो तभी होगी। और इतना बड़ा परिवर्तन उसकी लाइफ में तभी आएगा जब उसने शराब की वजह से कोई बहुत बड़ी मुश्किल फेस कर ली होगी। इतनी बड़ी कैपेसिटी अपने आप को गलत चीज़ से रोकने की, अपनी आपको इतना पावरफुल रखने की कि मैं शराब को हाथ नहीं लगाऊँगा, किसी शराबी में तभी होती है जब उसने उस चीज़ का बहुत भयानक रूप में एक नेगेटिव पहलू देख लिया होता है। ये चीज़ सामान्य व्यक्ति के साथ नहीं होगी, जिसने कभी कभी छः महीने में एक बार पीनी है उसके साथ नहीं होगी, जिसने उसका कोई भयंकर बुरा रूप देख लिया होगा ना, उसी के साथ होगी। और बहुत भयंकर बड़ा रूप देखने के बाद अगर उस शराबी ने शराब छोड़ी है तो समझ लीजिए परमानेंट छोड़ दी है, अब वो दोबारा हाथ नहीं लगाएगा। क्यों? क्योंकि अब उसको अंतरात्मा तक ये बात झकझोर गई है, जो कुछ भी उसके जीवन में कुछ गलत हुआ है तो वो अंतरात्मा तक झकझोर गया है। अब वो शराब को हाथ नहीं लगाएगा अगर उसने शराब को किसी बड़ी ट्रेजेडी से गुजरने के बाद छोड़ा है तो। लेकिन अगर ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है तो शायद वो फिर कहीं कहीं कमज़ोर पड़ जाए, थोड़ा बहुत फिर पी ले, ये हो सकता है। इसी तरह से अब उनकी मम्मी जी का गुस्सा आज जो बच्चे पर रॉबर्ट रॉबर्ट पे निकला, वो इतना फोर्स के साथ निकला, इस बर्थ में वो चीज़ ऐसे सामने आई कि अब जब वो हील होगी ना तो जैसे परमानेंट शराबी की शराब छूट गई, ऐसे वो परमानेंट उनका गुस्सा और नफ़रत जो उनके अंदर से ना सिर्फ रॉबर्ट के लिए बल्कि और भी जो ये फीलिंग अपने आप और बहुत सारे लोगों के प्रति क्रिएट हो रही है वो ख़त्म होगी। अब हम आ जाते हैं रॉबर्ट के पिताजी की तरफ। रॉबर्ट के पिताजी की मृत्यु काफ़ी पहले हो गई, लेकिन वो प्रेम तो करते थे और इस तरीके से जैसे उनकी मम्मी का बिहेव था इस तरह का व्यवहार भी नहीं था उनका रॉबर्ट के साथ। लेकिन जो उनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी थी वो अपना प्यार प्रदर्शित करना नहीं जानते थे। वो एक सामने वाले को जज करना, इस तरह का उनका नेचर था। और रॉबर्ट के लिए उनकी मम्मी अगर उनके साथ अब्यूज़ कर रही है, वो अगर दुखदाई था, तो उनके पिताजी अपने प्रेम का प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं, ये भी दुखदाई था। लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी बनी कि उस बच्ची के पिताजी की मृत्यु कैंसर से बहुत जल्दी छोटी आयु में हो गई और इस चीज़ को जब उसने अपनी आँखों के सामने देखा तो उसे बहुत तकलीफ़ हुई और उस वक्त उसने डिसीज़न लिया कि मैं अब इसी तरह के लोग जो कैंसर से जूझ रहे हैं उन्हीं के लिए काम करूँगी और मैं इसी लाइन में स्पेशलिस्ट बनूँगी ताकि जो दर्द आज मुझे भोगना पड़ा है अपने पिता के जाने का, मैं कुछ और लोगों को इससे बचाने का कार्य कर सकूँ। और ऐसा हुआ भी। उस बच्ची ने वो आर्ट्स लेना के विषय में सोच रही थी, लेकिन फिर उसने चेंज किया, फिर उसने साइंस ली और वो एक बेहतरीन डॉक्टर बनी और आज वो बहुत सारे जो लोग कैंसर से जूझ रहे हैं उनका ट्रीटमेंट कर रही हैं, उनके जीवन में रोशनी ला रही हैं। अब देखा जाए तो इस सब में जो मेन चीज़ जिसने ट्रिगर किया वो क्या हुआ? वो हुआ उनके पिता की कैंसर से डेथ। ये कोई बहुत अच्छी खूबसूरत बात तो नहीं है ना कि एक व्यक्ति जीवन से चला गया है, एक बच्चे के जीवन से पिता चला गया है। लेकिन ये घटना ना घटती तो वो बच्ची आज एक बेहतरीन कैंसर स्पेशलिस्ट है, लोगों की मदद करती है, वहाँ तक वो ना पहुँच पाती। आज वो भावनात्मक रूप से बहुत मजबूत है। एक डॉक्टर होने के नाते तो वो मजबूत हो ही जाता है मन, तो वो इस तरह की आज व्यक्ति में परिवर्तित हो चुकी है। तो ये इतना बड़ा जो परिवर्तन है उसकी लाइफ में कभी नहीं आता अगर वो इतनी बड़ी ट्रेजेडी से ना गुजरती। अब उस सोल को इतने बड़े एक धक्के की ज़रूरत थी, अपने जो भावनात्मक कमज़ोरी है, डर है, किसी भी चीज़ को देखकर घबराना है, उससे बाहर निकलने के लिए किसी बहुत बड़ी एक इस तरह की ट्रेजेडी, कोई बहुत बड़ी इच्छा शक्ति की उसे ज़रूरत थी कि नहीं अब मैं ये काम करके दिखाऊंगी। वो इस तरीके से उसकी परिस्थिति में आया। अब ये एक, एक सोल के नज़रिए से आप देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि उस लड़की ने कितनी बड़ी जंप लगाई है, कितनी बड़ी जंप है, अपनी भावनात्मक कमज़ोरी पर ना सिर्फ जीत हासिल करी बल्कि कितने लोगों की ज़िंदगी में खुशी लाने की वजह बनी। ये कितनी बड़ी जंप है उसकी सोल की। लेकिन ये जो जंप है आपको तब समझ आएगी जब आप आत्मिक दृष्टि से देखेंगे। अगर आप लौकिक दृष्टि से देखेंगे, अगर आप भौतिक दृष्टि से देखेंगे तो आप बोलेंगे कि नहीं ये तो बहुत गलत हुआ, एक बच्चे के सिर से पिता का साया कैसे चला गया, इसमें क्या अच्छा हुआ। लेकिन नहीं, कुदरत जो करती है अच्छे के लिए करती है। वक्त का इंतज़ार कीजिए, वो बताएगा कि उसमें क्या अच्छा था। और आपको भी तब पता चलेगा जब आप शांत मन से मनन चिंतन करेंगे या फिर प्रकृति के हवाले सब कुछ कर कर अब प्रकृति मुझे जवाब देगी, इस पर छोड़ देंगे। जैसा कि मैं अक्सर कहती हूँ कि रात को हल्के होकर सोने की कोशिश कीजिए, अपने सवाल इस ब्रह्मांड को देकर सोने की कोशिश कीजिए, फिर उसका काम है वो ढूंढ के लाएगा जवाब आपके लिए। आप सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप एक छोटा सा कोई सकारात्मक शब्द कुछ भी और कुछ समझ ना आए तो चाहे आप जय श्री राम ही लिख दीजिए, कुछ छोटा सा भी अगर कुछ पॉजिटिव एक कमेंट के माध्यम से लिख देते हैं तो ना सिर्फ आप इस ब्रह्मांड तक अपनी चाहे छोटी हो पॉजिटिव ऊर्जा पहुंचा रहे हैं, बल्कि इस ज्ञान को आगे बढ़ाने का पुण्य कार्य भी कर रहे हैं। ये भी एक पॉजिटिव ऊर्जा है जिसे आप इस ब्रह्मांड तक भेज रहे हैं। बस यही सोचते हुए कि चलो हमने परमात्मा का नाम लिया है ना, हमने भगवान का नाम लिया है, एक पॉजिटिव ऊर्जा तो, एक शब्द की पॉजिटिव ऊर्जा तो क्रिएट करी है। इतना ही सोचते हुए एक शब्द चाहे जय श्री राम लिख दीजिए, ओम नमः शिवाय लिख दीजिए, कुछ भी एक शब्द कमेंट में ज़रूर लिख दीजिए, क्योंकि आपका एक एक कमेंट, एक एक लाइक इस ज्ञान की जान है। आप सभी पर परमात्मा सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। जैसा कि पिछली।